नमस्कार, आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा नौवीं की एक कविता वाख की व्याख्या करेंगे। और ये जो वाख कविता है ये कश्मीरी भाषा की एक कवित्री लल्द्यद जी द्वारा लिखी गई है। तो कविता शुरू करने से पहले एक निवेदन कि अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। कविता की व्याख्या से पहले हम कवित्री लल्द्यद के बारे जीवन के बारे में कुछ जान लेते हैं। लल्द्यद का जन्म 1320 ईस्वी के आसपास कश्मीर स्थित पाम्पोर गांव में हुआ था। लल्द्यद को कश्मीर में ललेश्वरी, लला, ललयोगेश्वरी, ललारिफा आदि नामों से भी जाना जाता है। ये चौदहवीं सदी की एक भक्त कवित्री थी जो कश्मीर की शैव भक्ति परंपरा और कश्मीरी भाषा की एक अनमोल कड़ी मानी जाती है। कश्मीरी संस्कृति और कश्मीर के लोगों के धार्मिक और सामाजिक विश्वासों के निर्माण में ललेश्वरी का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। लल्द्यद की काव्य शैली को वाख कहा जाता है। हम जिन यहाँ पर इस पाठ के अंतर्गत चार वाख दिए गए हैं उनके, और उनकी जो काव्य शैली है उसको वाख कहा जाता है। जिस प्रकार कबीर के दोहे हैं, तुलसीदास की चौपाइयां हैं, तो इसी प्रकार से जो लल्द्यद हैं वो वाख लिखती थी। इनकी कविताओं में चिंतन एवं भावनात्मकता का विचित्र संगम है। इन्होंने अपने वाखों के माध्यम से उस समय समाज में व्याप्त धार्मिक आडंबरों का खुलकर विरोध किया है। लल्द्यद की काव्य शैली की भाषा अत्यंत सरल मानी जाती है, जिसकी वजह से लल्द्यद और भी प्रभावशाली बन जाती हैं। लल्द्यद आधुनिक कश्मीरी भाषा का प्रमुख स्तंभ मानी जाती है। तो आइए शुरू करते हैं लल्द्यद की वाक की व्याख्या। पहला वाक है, रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार, करें देव भव सागर पार, पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे, जी में उठती रह रह हुक, घर जाने की चाह गिरे। यहाँ पर जो कवित्री है वो भगवान, क्योंकि आप सभी जानते हैं वो एक भक्त कवित्री है, और ये जितने वाक हैं वो व्यक्ति और जो परमात्मा के बीच में किस प्रकार का संबंध है और भक्ति को लेकर लिखे गए हैं। यहाँ पर कवित्री कहती कि रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, कि मेरी जो जो नाव है, जीवन की जो नैया है, उसको मैं कच्चे धागे की रस्सी से खींच रही हूं।
जाने कब मेरी सुन मेरी पुकार, करें देव भवसागर पर। और पता नहीं कब जो भगवान है वो कब मेरी पुकार सुनेंगे और इस भवसागर से मुझे पार करवाएंगे। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे। कवित्री कहती है कि जिस प्रकार से जो कच्चे सकोरे होते हैं, बिना पकाए हुए जो मिट्टी के बर्तन होते हैं, अगर उनके अंदर पानी चला जाता है तो वो सब बेकार हो जाते हैं। तो इस प्रकार से कवित्री कहती कि मेरे भी परमात्मा से मिलन के जो प्रयास हैं वो उसी प्रकार से व्यर्थ हो रहे हैं जिस प्रकार से कच्चे सकोरे के अंदर पानी टपक जाता है। आगे कवित्री कहती है जी में उठती रह रह हुक घर जाने की चाह घेरे, कि मेरे दिल के अंदर रह रह कर ये हुक उठती है, दर्द होता है, ये पीड़ा होती है कि मुझे अपने घर जाना है। यहाँ पर कवित्री के घर जाने की चाह को बताया गया है कि भगवान से मिलन को, यानी आत्मा का जो घर है वो परमात्मा के पास ही होता है। तो यहाँ इन पंक्तियों में जो कवित्री है अपने इंतजार और प्रयास का वर्णन किया गया है कि कब उसका मिलन परमात्मा से हो पाएगा। जिस प्रकार से कच्चे घड़े से पानी टपक कर कम होता जाता है, उसी तरह कवित्री का जीवन भी कम होता जा रहा है। इसी वजह से वह व्याकुल होती जा रही है कि कब ईश्वर उनकी पुकार सुनेंगे और इस संसार रूपी सागर से उनका बेड़ा पार लगवाएंगे। भव सागर की जो बात की गई है वो संसार रूपी सागर से बेड़ा पार कराने की बात की गई है। इन पंक्तियों में कवित्री ने परमात्मा के निकट जाने वाले जो प्रयासों को कच्चे धागे की रस्सी के द्वारा जो बंधी हुई नाक नाव के रूप में बताया है। रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, यानी मेरे प्रयास उसी प्रकार से हैं। उन्होंने कच्चे धागे शब्द का प्रयोग इसलिए किया गया क्योंकि मनुष्य इस समय, इस मतलब पृथ्वी पर कुछ ही समय के लिए रहता है और उसके बाद उसको अपना शरीर त्यागना पड़ता है। कवित्री कहती है कि धीरे धीरे ये समय निकलता जा रहा है और कवित्री द्वारा प्रभु मिलन के लिए सारे जो प्रयास हैं वो व्यर्थ होते जा रहे हैं। अब उन्हें ऐसा लगने लगा कि समय खत्म होने वाला है, अर्थात मृत्यु समीप है और अब शायद वो प्रभु से नहीं मिल पाएंगी, इसलिए उनका हृदय तड़प रहा है और वो प्रभु से मिलकर उनके घर जाना चाहती है, अर्थात उनकी भक्ति में लीन हो जाना चाहती है।
दूसरा यहाँ पर जो वाक है, खा खा कर कुछ खा पाएगा नहीं, न खाकर बनेगा अहंकारी, सम खा तभी होगा संभावी, खुलेगी सांकल बंद द्वार की। कवित्री यहाँ पर कहती कि खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, कि जिस प्रकार से यहाँ खा खा कर मतलब इससे है कि संसारिक जो विषय वासनाएं हैं जिसके अंदर जो व्यक्ति है वो डूबा रहता है, और अगर हम इन्हीं विषय वासनाओं में डूबेंगे तो कुछ भी नहीं पा पाएंगे। पाएगा मतलब मोक्ष नहीं प्राप्त कर सकता। अगर व्यक्ति भगवान की भक्ति नहीं करके सिर्फ यहाँ पर सांसारिक विषय वासनाओं में डूबा रहेगा तो उसको मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो पाएगी। न खाकर बनेगा अहंकारी। और अगर वो हठ योग कर लेता है, कोई योगी बन जाता है, तो भी उसके अंदर अहंकार आ सकता है, क्योंकि अगर वो संसारिक मोह माया को छोड़ देगा तो उसके मन के अंदर अहंकार आ सकता है, तो वो भी सही नहीं है। आगे कवित्री कहती सम खा तभी होगा संभावी, कि हमें इस संसार के अंदर समस्थिति में रहना होगा, न दुख में ज्यादा दुखी न सुख में ज्यादा खुश। तो हम एक समस्थिति हमें रखनी पड़ेगी, तभी होगा संभावी और तभी हमें शांति मिल सकती है। खुलेगी सांकल बंद द्वार की। और जो भगवान से मिलने का जो एक दरवाजा है उसके ऊपर जो सांकल है, कुंडी लगी हुई है, वो तभी खुल पाएगी जब हम समस्थिति में पहुंच जाएंगे, यानी भगवान के ऊपर हमारा एक विश्वास बन जाएगा और हम उसी की इच्छा के अनुसार जिएंगे, और तभी हम भगवान से मिलने का जो दरवाजा खुलेगा और हम भगवान से मिल पाएंगे। तो यहाँ पर भी कवित्री कहती है कि अगर हम सांसारिक विषय वासनाओं में डूबे रहेंगे तो कभी भी मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी। इसके विपरीत हम सांसारिक मोह माया को छोड़कर त्याग और तपस्या में लग जाएंगे तो इससे भी हमें कुछ लाभ नहीं होगा। भोग का पूरी तरह से त्याग करने पर हमारे अंदर अहंकार आ जाएगा, जिसकी वजह से हमें मुक्ति अर्थात ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो पाएगी। इसी वजह से कवित्री ने दोनों रास्ते गलत बताए हैं, यानी पूरी तरह विषय वासनाओं का भी रास्ता सही नहीं है और पूरी तरह से उनका त्याग का रास्ता भी सही नहीं है। आगे कवित्री कहती है कि जब हम भोग विलास में तृप्त रहते हैं तब हम सच्चे ज्ञान से दूर रहते हैं, और जब हम तपस्या में लीन हो जाते हैं तो हमारे अंदर अहंकार रूपी अज्ञान आ जाता है, जिसके द्वारा हम सच्चे ज्ञान को प्राप्त नहीं कर पाते। इसलिए कवित्री हमें बीच का मार्ग अपनाने के लिए कहती है। वो कहती है सम हो, जिससे हमारे अंदर वासना और भोग लिप्सा भी नहीं रहेगी और अहंकार भी हमारे अंदर नहीं पनप पाएगा।
कवित्री कहते तभी हमारे अंदर समानता का भावना रह पाएगी। इसके बाद ही हमें प्रभु की भक्ति में सच्चे मन से हम लीन हो पाएंगे। तीसरा वाक्य है, आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुसुम सेतु पर खड़ी थी, बीत गया दिन आ, जेब टटोली कोड़ी न पाई, माजी को दूं क्या उतराई। यहाँ माजी से तात्पर्य, वैसे इसका अर्थ होता है नाविक, जो नाव को नाव से नदी पार करवाता है, लेकिन यहाँ पर इसका जो भावार्थ है वो भगवान को है। आई सीधी राह से गई न सीधी राह। जी कवित्री कहती कि हम जब पैदा होते हैं तो हमारे अंदर वो सारे विषय वासनाएं, कटुताएं, वो सारी चीजें, बुराइयां वो नहीं होती। लेकिन जब हम जीना शुरू करते हैं तो हमारे अंदर गई न सीधी राह, यानी जब हम फिर सीधे राह नहीं चलते, इन सब जो हमारी अच्छाइयां हैं वो लगातार कम होती चली जाती हैं। यानी हम अच्छे कार्य नहीं करते, पाप से ग्रस्त हो जाते हैं। सुसुम सेतु पर खड़ी थी, दीन गया बीत गया दिन आ। और सुषुम्ना नामक सेतु यानी पुल पर कवित्री खड़ी हुई है और दिन बीत गया है। आहा आहा मतलब दुख के साथ वो कह रही है कि ये दिन बीत गया। दिन बीत गया से यहाँ तात्पर्य जीवन बीत गया से है। जेब टटोली कोड़ी न पाई, कोड़ी यानी पैसा। और कवित्री कहती जब मैंने अपनी जेब को टटोला है तो उसमें एक भी कोड़ी नहीं पाई, माँ जी को दूं क्या उतराई। और मैं माँ जी को यानी जो नाविक है उसको उस पार लगाने के लिए, इसको संसार के उस पार लगाने के लिए उसको क्या उतराई दूं, क्या किराया दूं। लेकिन यहाँ पर कोड़ी से मतलब हमारे अच्छे कर्मों से है, पुण्य से है कि जब हम पुण्य कर्म करके जाएंगे तो वही हमारे साथ जाएंगे। जो वहां पर हमारे साथ जब भी हम हमारी मृत्यु होती है तो हमारे पास जितना भी पैसा है वो किसी काम का नहीं होता, केवल हमारे अच्छे कर्म हैं वही हमारे साथ चलते हैं। और वही ऐसा माना जाता है कि वो आगे उसी के माध्यम से हमें स्वर्ग और नरक के की प्राप्ति होती है। तो इन पंक्तियों में कवित्री ने मनुष्य द्वारा ईश्वर की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयासों पर कड़ा प्रहार किया है। यहाँ कवित्री कहना चाहती है कि अपने जीवन की शुरुआत में उन्होंने ईश्वर की प्राप्ति के लिए शुरुआत तो की थी, लेकिन बाद में उसे समझ में नहीं आया कि कौन सा मार्ग सही है और कौन सा गलत, इसलिए वो राह भटक गई है, अर्थात संसार के आडंबरों में बहक गई हैं। यहाँ रास्ता भटकने से मतलब समाज में प्रभु भक्ति के लिए जो अपनाए जाने वाले तरीके, जैसे कुंडली फेरना, जागरण करना, जप करना इत्यादि है।
उसे यही नहीं पता लग रहा कि ये कौन सा तरीका है जिसके माध्यम से मैं भगवान को प्राप्त कर सकूं। लेकिन ये सब करने के बाद भी उसका परमात्मा से मिलन नहीं हुआ, इसलिए वो दुखी हो गई है और जीवन भर इतना सब कुछ करने के बाद भी कुछ हासिल नहीं हुआ, वे खाली हाथ रह गई हैं। उन्हें अब डर लग रहा कि ये भवसागर रूपी समाज को पार करके जब वो ईश्वर के पास जाएंगी तो ईश्वर को, परमात्मा को क्या जवाब देंगी। और चौथा वाक है, थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, ज्ञानी है तो स्वयं को जान, यही है साहिब से पहचान। कवित्री कहती कि थल थल में यानी कण कण के अंदर बसता है शिव ही, भगवान शिव का जो विराजमान है हर कण के अंदर। भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान। और कवित्री कहती है कि कौन धर्म के नाम पर भेद हमें नहीं करना चाहिए, तो कोई हिंदू है मुसलमान है इससे फर्क नहीं पड़ता, बल्कि हमें ये देखना चाहिए कि सभी के अंदर भगवान शिव बसता है। ज्ञानी है तो स्वयं को जान, यही है साहिब से पहचान। और कवित्री कहती है अगर ज्ञानी हो, अगर ज्ञान प्राप्त करना है तो स्वयं को जान लो। बहुत कुछ जानने की जरूरत नहीं है, सिर्फ स्वयं को जान लो, यही है साहिब से पहचान। साहिब यहाँ पर भगवान को बोला गया है कि हमें अगर हम स्वयं को जान लेंगे तो हम भगवान से भी हमारी पहचान हो जाएगी। तो कवित्री अपनी इन पंक्तियों के माध्यम से कहती है कि हमें भेदभाव, हिंदू मुस्लिम इत्यादि समाज में जो व्यापक बुराइयां हैं उनका बहिष्कार करने का संदेश कवित्री दे रही है। उनके अनुसार भगवान शिव यानी ईश्वर हर जगह बसा हुआ, चाहे वह जल हो, थल हो, आकाश हो, धरती हो, यहाँ तक कि हमारे अंदर भी ईश्वर बसा हुआ है। वह किसी व्यक्ति को ऊंच नीच भेदभाव की दृष्टि से नहीं देखता, बल्कि वह हिंदू मुसलमान को भी एक ही नजर से देखता है। और उनके अनुसार ईश्वर की प्राप्ति के लिए सबसे पहले हमें आत्मज्ञान प्राप्त करना जरूरी है, क्योंकि इससे ही हम ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। ईश्वर स्वयं हमारे अंदर आत्मा रूप में बसे हुए हैं, इसलिए कवित्री ज्ञानी पुरुषों से कहती है कि अगर तुम ज्ञानी हो तो स्वयं को पहचानो, क्योंकि आत्मज्ञान ही एकमात्र उपाय है जिसके माध्यम से हम परमात्मा को समझ सकते हैं और उनको पा सकते हैं, उन्हें पहचान सकते हैं। तो आज आपने ये कवित्री laldyad ke waakh की व्याख्या आपने सुनी, आशा है आपको पसंद आई होगी और अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट करके जरूर बताएं। आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।